नमस्कार दोस्तों, हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमारे सभी केंद्रीय कर्मचारी है, पेंशनर है, अधिकारी है, फैमिली पेंशनर्स हैं, उनके लिए है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में जो नया साल शुरू होने पर सरकार ने जहां केंद्रीय कर्मचारी को बड़ी खुशखबरी दी है महंगाई भत्ते का ऐलान करके, वहीं कर्मचारियों को एक बहुत ही बड़ा झटका भी दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर निकल कर आ रही है दोस्तों, जहां कर्मचारियों को फ़ायदा ही फ़ायदा है, वहीं कर्मचारियों का जो नुकसान भी हो रहा है। सरकार ने ऐसा ऐलान किया है, तो हम आपको इस वीडियो में डिटेल से बताते हैं। जुड़े रहिए दोस्तों हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी गवर्नमेंट एम्प्लॉयज और पेंशनर से संबंधित न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों, इसमें हम आपको डिटेल से बताते हैं सरकार के लिए जो ऐलान किया है, जहां कर्मचारी को दुख और सुख दोनों ही प्राप्त है, यानी कि जहां कर्मचारी को फायदा होगा वहीं कर्मचारी को नुकसान भी होगा। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए सरकार ने एक नए साल का जो तोहफा है वो ज़बरदस्त तोहफा दिया है। सरकार ने डिसेबिलिटी जो कंपनसेशन को सभी मौजूदा कर्मचारियों के लिए जारी रखने का ऐलान किया है। अपनी ड्यूटी करते हुए अगर कर्मचारी किसी अपंगता का शिकार हो जाता है और बावजूद इसके अपने सेवा में बना रहता है तो उसे डिसेबिलिटी कंपेंसेशन मिलता रहेगा। साथ ही साथ जो इस साल महंगाई भत्ता मिलने की भी उम्मीद है। कर्मचारियों के लिए बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है दोस्तों। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा कि ये कदम खासकर उन लोगों के लिए बड़ी राहत देने वाला है जिसमें सेंट्रल जो आर्म पुलिस फोर्स है यानी कि सी ए पी एफ और B S F, C I S F के जवान शामिल हैं। इन जवानों के अपंग होने का ज़्यादा खतरा होता है क्योंकि वो कठिन परिस्थितियों में काम करते हैं दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, और उनके जो काम की प्रगति भी तनाव से भरी रहती है। उन्होंने कहा कि ऐसे कदमों का मकसद है कि सरकार कर्मचारियों का जीवन आसानी से गुजरे, तब भी जब वो पेंशन बन जाए और बुजुर्ग हो जाए तब भी। दोस्तों, ऐसे में सरकार ने जो पक्षपाती क्लोज को ख़त्म को जो नियम है उसको आसान बनाने की जो पूरी प्रक्रिया कर रही है। तो इस नए आदेश के बाद जो सर्विस नियमों में एक अनियमितता दूर हो जाएगी। पहले सेंट्रल सिविल जो सर्विस के तहत मिलने वाली डिसेबिलिटी बेनिफिट्स के नियमों के मुताबिक उन कर्मचारियों को इसका फ़ायदा नहीं मिलता था जिन्होंने नेशनल पेंशन सिस्टम के तहत 1 जनवरी 2004 या इसके बाद नौकरी शुरू की थी।
अब जो मिनिस्ट्री ऑफ पेंशनल, जो डिपार्टमेंट ऑफ पेंशन के नए आदेश के मुताबिक कोई भी कर्मचारी जो एनपीएस के तहत कवर्ड है, जो भी वो रूल जो नाइन के तहत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पेंशन यानी कि ईओपी का हकदार होगा। जी हाँ दोस्तों, नए साल में जो महंगाई भत्ता मिलने वाला है उस पर हम आप, आपको बताते हैं। केंद्रीय कर्मचारी और पेंशनर के लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर सामने आई है। नए साल 2021 में उन्होंने महंगाई भत्ता मिलने की उम्मीद है। दोस्तों, खबर के मुताबिक जनवरी 2021 में महंगाई भत्ते में 4 परसेंट की बढ़ोतरी की उम्मीद की जा रही है और इससे देश भर में लगभग डेढ़ करोड़ जो कर्मचारी हैं, केंद्रीय कर्मचारी है, पेंशनर हैं, उनको फायदा होगा। अभी जुलाई 2020 से 7 परसेंट महंगाई भत्ता दे है, लेकिन अभी इसका भुगतान नहीं किया जा रहा। जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हैं, लेकिन हम आपको बता दें, हर महीने महंगाई के औसत पर केंद्रीय श्रम मंत्रालय एक सूचकांक जारी करता है, जिसके आधार पर कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनके लिए साल में दो बार यानी कि जनवरी और जुलाई में महंगाई भत्ता तय किया जाता है। और यह भत्ता पिछले 12 महीनों के औद्योगिक जो श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक के आधार पर तय किया गया है और इसके आधार पर जो इसकी गणना पिछले 12 महीनों के औसत पर की जाती है। जी हाँ दोस्तों, और इसके साथ ही साथ जो केंद्रीय कर्मचारियों को इस साल का मोटा जो महंगाई भत्ता है वो मिलने की उम्मीद है, क्योंकि सरकार ने जो आधार वर्ष है यानी कि जो बेस ईयर बदल दिया है, इसमें 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों को इसका सीधा फायदा होगा। और हम आपको बता दें कि महंगाई भत्ते को मंजूरी के बावजूद मार्च 2020 में कोरोना महामारी और लॉकडाउन की वजह से जो डीए के भुगतान पर रोक लगा दी थी, अभी 17 परसेंट पर महंगाई भत्ते का भुगतान किया जा रहा है। दोस्तों, जहां सरकार ने कर्मचारियों को, पेंशनरों को अच्छी खबर दी है, उनको फायदा ही फायदा दिया, वहीं पेंशनर को, कर्मचारी है जो सरकारी कर्मचारी हैं, उनको एक बड़ा झटका भी दिया गया है, यानी कि चिकित्सा प्रतिपूर्ति की जो सुविधा है वो ख़त्म कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। एक जनवरी से कर्मचारी हैं, पेंशन को आयुष्मान योजना के तहत कैशलेस इलाज की सुविधा शुरू होने पर यह निर्णय लिया गया है। सरकार के फैसले के बाद अब कर्मचारी आयुष्मान योजना के तहत पंजीकरण अस्पतालों में निःशुल्क इलाज करा सकेंगे, लेकिन यदि वे अपनी मर्जी से किसी अन्य अस्पताल को इलाज के लिए चुनते हैं तो उन्हें अस्पताल में इलाज पर कोई खर्चा खुद वहन करना होगा, सरकार की ओर से कोई खर्चा नहीं दिया जाएगा। मुख्य सचिव ओम प्रकाश की ओर से किए गए आदेश में इसमें साफ साफ कहा गया है कि 31 जनवरी 2020 के बाद से कर्मचारी हैं जो पेंशनर हैं उनको चिकित्सा प्रतिपूर्ति की सुविधा नहीं मिलेगी। राज्य के पाँच लाख के करीब कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनको आयुष्मान योजना के दायरे में रखा गया है।
जिससे अभी तक दो लाख के करीब कार्ड बन चुके हैं, लेकिन जबकि अन्य कर्मचारी व पेंशनरों का जो कार्ड बनाने की कार्रवाई चल रही है। जो अंशदान से होगी जो ओपीडी इलाज की पक्षपूर्ति। जी हाँ दोस्तों, आयुष्मान योजना के तहत कर्मचारियों को शुरू में जो केवल आईपीडी की सुविधा ही मिल रही थी, ऐसे में कर्मचारी हैं जो पेंशनर हैं उनको ओपीडी में कराए जाने का इलाज का भुगतान किया जाएगा, लेकिन यह भुगतान सरकार के बजाय स्टेट हेल्थ एजेंसी करेगी। यानी कि कोई भी कर्मचारी किसी अस्पताल की ओपीडी में इलाज कराता है तो उसे इलाज का पैसा अपनी जेब से देना होगा। कर्मचारी चिकित्सा जो प्रतिपूर्ति के लिए बिल लगाएंगे तो इस बिल का भुगतान सरकार के बजाय स्टेट हेल्थ एजेंसी करेगी। स्टेट हेल्थ एजेंसी कर्मचारियों के बिल का भुगतान अंशदान के रूप में करेगी, जो की गई कटौती से ही करेगी दोस्तों। यानी जो कर्मचारी हैं उनका अंशदान नहीं देगा तो उसे यह सुविधा नहीं मिलेगी। पुराने बिलों का जो भुगतान भी होगा दोस्तों, 2021 में कर्मचारी को चिकित्सा जो प्रतिपूर्ति का भुगतान नहीं किया जाएगा, लेकिन जिन लोगों ने इससे पहले प्राइवेट अस्पतालों में इलाज कराए हैं उसके बदले में चिकित्सा प्रतिपूर्ति की सुविधा मिलती रही और सभी विभाग जो कर्मचारी के पुराने बिलों का भुगतान पूर्व की भांति ही करेंगे। कर्मचारी व पेंशनर के लिए कैशलेस आयुष्मान योजना शुरू होने के बाद अब चिकित्सा प्रतिपूर्ति की व्यवस्था को खत्म कर दिया गया है। प्रतिपूर्ति अब केवल ओपीडी इलाज के मामले में होगी, लेकिन उसका भुगतान भी स्टेट हेल्थ एजेंसी की ओर से किया जाएगा। इसमें जो हमारे अरुण सिंह चौहान जो अपर सचिव स्वास्थ्य मंत्री है उसके द्वारा ये कहा गया है।
दोस्तों ये थी आज की हमारी बड़ी अपडेट्स जो सभी केंद्रीय कर्मचारी हैं, पेंशनर हैं, उनके लिए हैं। जी हाँ दोस्तों, जो कर्मचारियों को फ़ायदा है वहीं दूसरी ओर नुकसान भी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।